हेलो welcome guys, आज हम इस वीडियो में जानेंगे राजस्थान की एक नई भर्ती पोस्ट जारी की गई है पशु परिचर की। इसमें आप कैसे आवेदन करेंगे। फिलहाल हम यहाँ पे जो प्रोसेस देखेंगे वो कैंडिडेट कैसे अप्लाई करेंगे जो पहले से राजस्थान की कोई भी वैकेंसी के लिए या राजस्थान की ऑफिशियल वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं और दोबारा से आप लॉगिन करके फॉर्म को अप्लाई करेंगे। लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर विजिट करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको लॉगिन करने के लिए यूज़र नेम लिखनी है, इसके बाद पासवर्ड लिखनी है। अब यहाँ पे एक और समस्या होती है कि पहले अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भूल चुके होंगे, यूज़र आईडी आप भूल चुके होंगे, तो उसके लिए आपको यहाँ पे फॉरगेट का ऑप्शन मिलेगा। आप इस पर क्लिक करके अपने यूज़र आईडी और पासवर्ड को दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। इस पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। जब आप अपने यूज़र आईडी और पासवर्ड को प्राप्त कर लेंगे तो यहाँ पे आपको लॉगिन करने का ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पे यूज़र नेम लिखना है, इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड लिखना है और इसके बाद यहाँ पे कैप्चा मिलेगा। इस बॉक्स में लिख के आप लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे।
जैसे आप लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपकी कुछ डिटेल्स यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा। ये डिटेल्स आपके ईमेल आईडी में जो लिखा रहेगा वही सारी डिटेल्स यहाँ पे ऐड हुई है। यदि आप अपने नाम को यहाँ से चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं। यदि आपके पास बिस्मा आईडी या एनरोलमेंट नंबर है तो यहाँ पे आप इसे लिख सकते हैं, नहीं तो इसे आप खाली छोड़ेंगे। अगर आपके पास जन आधार है या इसका एनरोलमेंट नंबर है तो यहाँ पे लिखेंगे, नहीं तो आप इसे खाली छोड़ेंगे। आधार नंबर है या आपके पास वर्चुअल आईडी है तो वो आप इसमें लिख सकते हैं, नहीं तो आप इन बॉक्स को खाली छोड़ेंगे। एंड यहाँ अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अपडेट के बटन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मैसेज मिल जाएगा कि आपकी जो डाटा है वो सक्सेसफुल अपडेट कर दी गई है। आपको एसएमएस के द्वारा मैसेज भी सेंड किया जाएगा। यहाँ ओके के बटन पे आपको क्लिक करना है।
आपको यहाँ पे रिक्रूटमेंट पोर्टल का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो रिक्रूटमेंट पोर्टल शो होगा। यहाँ पे जितने भी वैकेंसी जारी किया जाएगा वो आपको दिखाया जाएगा। फिलहाल हम एनिमल अटेंडेंस के लिए फॉर्म अप्लाई करेंगे। यहाँ अप्लाई now के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उससे पहले गाइस वन टाइम आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट किया है तभी आप आवेदन फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपने डिटेल्स को मेंशन करनी है। अगर आप राजस्थान के निवासी रहेंगे तो यस करेंगे और यहाँ पे आधार नंबर मेंशन करेंगे। यदि आप राजस्थान के निवासी नहीं रहेंगे तो आप नो करके आप अपने पर्सनल डिटेल्स को मेंशन कर सकते हैं। आपको आधार कार्ड लिखने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद आपकी जो भी इंफॉर्मेशन डिटेल्स है वो लिखेंगे। नीचे की जो भी ऑप्शंस है वो बिल्कुल नॉन मैंडेटरी है, आपको इसमें लिखने की आवश्यकता नहीं है। यदि आप अपने मार्कशीट की डिटेल्स को देना चाहते हैं तो उससे आप डिटेल्स को मेंशन कर सकते हैं। अगर आप नहीं देना चाहते तो इसे आप खाली भी छोड़ सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे एक एक डिटेल्स को मेंशन कर दिए हैं। आगे आपको ये सारे डिटेल्स लिखवाया जाएगा। देखिए जब आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद आपको फिर से होम पेज पर आना है जहाँ पे रिक्रूटमेंट शो हो रही है। अब इसके बाद यहाँ आपको बटन मिलता है अप्लाई now का, आपको इस पर क्लिक करना है।
अब जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको पोस्ट नेम मिलेगा, इससे आपको सिलेक्ट करनी है। सिलेक्ट करते हैं यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स मेंशन करनी है, कई सारी ऑप्शंस आपकी फिल रहेंगी। यहाँ पे आपको अपने कैटेगरी को सिलेक्ट करना है। यदि आप राजस्थान के निवासी नहीं है तो आप सिर्फ जनरल कैंडिडेट रहेंगे। यदि आप दिव्यांग यानी कि विकलांग कैंडिडेट है तो आपको इसमें सेलेक्ट करना है, नहीं तो आप not applicable के ऑप्शन पे सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद अपना मैरिटल स्टेटस और जीवन साथी नेम ये सब है तो आप इसमें सेलेक्ट करेंगे, अपना धर्म सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपको लिखने के बाद नीचे करनी है। यदि आप राजस्थान के निवासी होते हैं तो आपको यहाँ पे यस करना है। यदि आप नहीं होते हैं तो आप सिर्फ जनरल कैटेगरी में ही आएंगे। इसके बाद अपना कंप्लीट एड्रेस आप लिखेंगे। एड्रेस को लिखने के बाद आपको नीचे बटन मिलता है नेक्स्ट का, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अपने पर्सनल डिटेल्स को मेंशन करनी है, अपनी नेशनलिटी और अपना होम और अपना ये सब डिस्ट्रिक्ट, सारे ऑप्शंस को लिखने के बाद आपको नीचे करना है। अगर आप भूतपूर्व सैनिक है तो यस करेंगे, नहीं तो आप नो करेंगे। अगर आप कोई भी स्पोर्ट पर्सन है तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। अगर आप एनसीसी सर्टिफिकेट रखें तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। ये सारे ऑप्शंस को नो करेंगे। आप अगर मौजूदा राज्य में किसी भी कर्मचारी आप कोई भी आप कुछ हैं तो आप यस करेंगे, नहीं तो not applicable के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। एज में रिलैक्सेशन के लिए आपको यस करना, नहीं तो आप नो करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्वालिफिकेशन ऐड करने के लिए आपको एक्सेप्ट करनी है एंड आपको अपने क्वालिफिकेशन को इसमें मेंशन करनी है। देखिए क्वालिफिकेशन मैंने जहाँ पे नॉन मैंडेटरी कहा गया था वहाँ पे अगर आप लिखेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। अगर आप नहीं लिखे रहेंगे तो आपको इन सारे ऑप्शंस को लिखना पड़ेगा। दसवीं की क्वालिफिकेशन, इसके बाद बारहवीं और ग्रेजुएशन, ये सारे क्वालिफिकेशन अगर आप स्टेप बाय स्टेप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। वैसे इस फॉर्म के लिए दसवीं की भी क्वालिफिकेशन इसमें दे देते हैं तो आप फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। सभी क्वालिफिकेशन डिटेल्स लिखने के बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद फोटो और सिग्नेचर अपलोड करनी है। फोटो 50 से 100 केबी की होनी चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए। सिग्नेचर 20 से 50 केबी की होनी चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में। अपलोड करने के बाद आपको एक विजुअल बॉडी मार्क देनी है, कोई पहचान नहीं है तो आप इसमें नो मार्क लिखेंगे। इसके बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपकी प्रीवियस इंफॉर्मेशन डिटेल्स दिखाया जाएगा। सारे ऑप्शन सही होते हैं तो आपको नीचे घोषणा पत्र मिलता है, उसे आपको एक्सेप्ट करना है। कोई भी ऑप्शंस गलत है तो आपको अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने डिटेल्स को आप इसमें चेंज भी कर सकते हैं। सारे ऑप्शन सही है, डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट करने के बाद फाइनल सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट करते हैं तो आपकी जो फॉर्म है वो सफलतापूर्वक सबमिट हो जाएगा। इसके बाद आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म की प्रिंट ले सकते हैं, चाहे तो आप पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं। ओके गाइस, तो आप इस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को कंप्लीट सबमिट करेंगे। I hope कि गाइस आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।